Welcome to your channel SPAL news. Subscribe my channel.
तो देखिए, आज दोस्तों हम स्वागत करते हैं आपका SPAL NEWS में और आज हम बात करेंगे बीजेपी पार्टी के जो बहुत ही दमदार नेता हैं, एक स्टेट के सीएम हैं, आपके यूपी स्टेट के सीएम हैं, ठीक है ना। तो आज हम बात करने वाले हैं योगी आदित्यनाथ जी के बारे में कि उनके पास किस सब्जेक्ट की डिग्री है और उनसे जुड़ी हुई कुछ बातें हम आज जानेंगे। फोर्टी सेवेंथवां आज जन्मदिन है उनका, मतलब सैंतालीसवां जन्मदिन है, आज सैंतालीस साल के वह हो चुके हैं। CM YOGI ADITYA NATH हिंदुत्व की राज-, राजनीति के इस समय पर ब्रांड नेता हैं। पीएम मोदी के इस समय ताकतवर जनरलों में से एक हैं जिनके ऊपर देश का सबसे बड़ा राज्य उत्तर प्रदेश की जिम्मेदारी है। यूपी के सीएम का जन्मदिन है आज और आदित्यनाथ हिंदुत्व की राजधानी राजनीति के इस समय ब्रांड नेता बने हैं। वो पीएम मोदी के इस समय ताकतवर जनरलों में से एक हैं। 22 साल की उम्र में जब अजय सिंह बिष्ट यानी योगी आदित्यनाथ ने संन्यास का फैसला लिया तो शायद ही किसी ने सोचा होगा कि वह एक दे, दे, एक दिन जो है देश की राजनीति के इतने बड़े अहम चेहरे बन जाएंगे। सीएम योगी उस राज्य के मुखिया हैं जिसके बारे में कहा जाता है कि केंद्र की सत्ता तक जाने का रास्ता इसी राज्य से होकर गुजरता है। सीएम योगी का आरएसएस से कोई भी रिश्ता नहीं था। हिंदुत्व की विचारधारा को लेकर उन्होंने अपना एक अलग अंदाज, शैली और संगठन था, जिसके दम पर वह यूपी में आरएसएस और विश्व हिंदू परिषद जैसे हिंदूवादी संगठनों के लिए भी चुनौती बन गए थे। योगी के संगठन का हिंदू युवा वाहिनी, जो उनके सीएम बनने के बाद थोड़ा निक-, निष्क्रिय है। योगी जो है गोरखनाथ मठ के जो है महंत हैं और उनके गुरु इस बीजेपी से सांसद भी रह चुके हैं। तो पहली बात जानेंगे उनके बारे में। योगी आदित्यनाथ का जो जन्म है वो 5 जून 1972 को पौड़ी जिले के पंचूर गांव में हुआ था। स्थानीय स्कूल में शुरुआती पढ़ाई लिखाई हुई, फिर कोटद्वार के गढ़वाल यूनिवर्सिटी से गणित की, गणित में बीएससी की परीक्षा पास की और इसी दौरान एबीपी से जुड़ गए। बस उन्नीस सौ तिरानवे में गणित में एमएससी की पढ़ाई के दौरान योगी आदित्यनाथ गुरु गोरखनाथ पर रिसर्च करने और गोरख, गोरखपुर गए। यहाँ गोरख, गोरक्षनाथ पीठ के महंत अवैधनाथ की नज़र पर उन, उनकी जो है वहाँ पर पड़ी। आदित्यनाथ की चपलता महंत और अवैधनाथ को बहुत पसंद आई और उन्होंने अपना उत्तराधिकारी घोषित कर दिया। अगले ही साल यानी बस उन्नीस सौ चौरानवे में वह, देखिए यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की बात करेंगे तो 6 अप्रैल 1980 को यहाँ पर स्थापना हुई थी। पहली मीटिंग में अटल बिहारी वाजपेयी अध्यक्ष चुने गए और 1980 में दिसंबर में यहाँ पर, ठीक है ना, लोकसभा चुनाव में पहली बार उत्तरी बीजेपी दो सीटें जीती दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में। उन्नीस सौ छियासी में जाकर लाल कृष्ण आडवाणी जो जो हैं बीजेपी के दूसरे अध्यक्ष यहाँ पर चुने गए। देखिए फिर से हम वापस से बात करते हैं इनकी। जब योगी आदित्यनाथ के समय में उन्नीस सौ चौरानवे में सांसारिक मोहमाया त्याग कर पूर्ण संन्यासी बन गए। इसके बाद अजय सिंह बिष्ट ने अपना नाम बदलकर योगी आदित्यनाथ रख लिया। बस यही से असली कहानी शुरू होती है। बस उन्नीस सौ अट्ठासी अट्ठानवे में महज छब्बीस साल की उम्र में योगी आदित्यनाथ ने भाजपा के टिकट पर गोरखपुर चुनाव लड़ा और जीत गए। अगले साल उन्नीस सौ निन्यानवे में चुनावी दंगल में उतरे और जनता से भारी मतों ने उन्हें लोकसभा पहुंचाया और उसके बाद योगी आदित्यनाथ लगातार 2004, 2009, 2014 में गोरखपुर से सांसद रहे। बस उन्नीस सौ निन्यानवे में दोबारा सांसद चुने जाने के बाद योगी आदित्यनाथ का कद खासकर उत्तर भारत की राजनीति में बढ़ता गया और धीरे धीरे कट्टर हिंदूवादी नेता की छवि जन्मी और इस बीच 2002 में उन्होंने हिंदू युवा हिंदू युवा वाहिनी नामक एक संगठन बनाया। योगी आदित्यनाथ ने वर्ष 2004 में तीसरी बार लोकसभा का चुनाव जीता। इस बीच गोरखपुर को योगी के गढ़ के तौर पर जाने लगा। वर्ष 2007 में गोरखपुर में दंगे हुए और इन दंगों में योगी आदित्यनाथ का मुख्य आरोपी बनाया गया, लेकिन उनकी गिरफ्तारी हुई। इस पर देश देश भर में बहुत ज़्यादा कोहराम मच गया था। अगले ही साल यानी 2008 में योगी आदित्यनाथ पर आजमगढ़ में जानलेवा हमला हुआ। करीब 100 लोगों की हिंसक भीड़ ने उन्हें घेर लिया था और वे किसी तरह वहाँ से बचकर निकल गए। वह जो है ऊपर हमले पर उनके जब ऊपर हमला हुआ तो हिंदू युवा वाहिनी ने प्रदेश में जगह जगह पर विरोध प्रदर्शन किया और अगले साल 2009 में एक बार फिर उन्होंने लोकसभा चुनाव में जीत हासिल की। इस बार जो है उनकी जीत का अंतर दो लाख से ज़्यादा वोट का था और बस 2014 में वे पांचवी बार सांसद चुने गए। इस बार भी जीत का अंतर दो लाख से ज़्यादा का था। पांचवी बार लोकसभा का चुनाव जीतने के बाद उत्तर प्रदेश की राजनीति में योगी आदित्यनाथ का कद बहुत बढ़ गया था। 2017 में उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव हुए। चुनाव में लंबे अंतराल के बाद भाजपा सत्ता में लौटी। हालाँकि चुनाव से पहले सीएम पद के लिए योगी का नाम चर्चा तक नहीं था, लेकिन अचानक पार्टी ने उनका नाम प्रस्तावित किया और जिनके पीछे हिंदुत्व की छवि और कद्दावर शख्सियत थी। देश के बड़े सूबे उत्तर प्रदेश के सीएम की गद्दी पर काबिज योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में भाजपा को हाल ही के दिनों में भले ही उपचुनावों में हार का सामना करना पड़ा हो, लेकिन चुनाव पंडित इसे क्षणिक मानते हैं और कई विशेषज्ञों का तो यह मानना है कि पीएम के बाद वे एक ऐसे नेता हैं जिन्होंने व्यापक जन स्वीकारता हैं, जैसे कि परिस्थितियाँ बनी तो वे देश को पीएम बनकर भी संभाल सकते हैं। ये चीज़ बताई गई है कि योगी आदित्यनाथ को जो है यहाँ पर इतनी इतनी उन्हें वो है कि उनका इतना ज्ञानवर्धक है या फिर वो किसी भी देश के बारे में इतना जानते हैं, खास करके वो जिस प्रदेश के भी आपके जैसे यूपी के यहाँ पर सीएम है उनके बारे में इतनी नॉलेज है कि अगर कंडीशन ऐसी हुई कभी उन्हें सीएम भी बनाया गया तो वो इस कंडीशन को जो है आराम से देख पाएंगे, ठीक है ना, बिना किसी ऐसी कोई आपत्तिजनक घटना के। अगर कोई भी स्थिति का उन्हें सामना करना पड़ा तो वो परेशान नहीं होंगे, ठीक है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक।